दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल डिफेंस पॉइंट पर और हमारे आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कोश्ट गार्ड नाविक इग्जाम के तैयारी के लिए साइंस के कार्य उर्जा और सक्ति का पार्ट टू दोस्तों इससे पहले जो है मैंने आपको पार्ट वन प्रोवाइड करवा दिया है तो अगर आप लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के निच्चे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी ये चेफ्टर आपके लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है क्योंकि यहाँ से एक दो कुश्चन बन सकते हैं चाहे वो आपका न्युमेरिकल का कुश्चन हो या फिर थोरी का कुश्चन हो तो वीडियो को पूरा जरूर से देखिएगा लेकिन उससे पहले आपको एक चीज और बोलना चाहूंगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वैल आइकोन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे दुआरा दिये जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के तो देखिए दोस्तों शुरूआत करते हैं एक बहुत ही इजी कुश्चन के साथ में और या पर आपको जोए कुश्चन दिया गया है कि कारिये में क्या होता है ठेक है तो वर्क जो होता है इसमें क्या होता है तो आपको options दिये गए हैं कि इसमें कोई दिसा नहीं होती केवल परिमान होता है Option number B दिसा और परिमान दोनों ही नहीं होते यानि कि direction and magnitude ये दोनों ही चीजें नहीं होती इसके बाद में आपको बोला गया है कि दिसा और परिमान दोनों होते हैं या फिर Option number D केवल दिसा होती है परिमान नहीं तो कारिय में भई आप लोग जानते हैं कि दिशा नहीं होती है केवल परिमान होता है तो इस question के लिए दोस्तों हमारा correct answer हो जाएगा option number A कारिय में दिशा नहीं होती केवल परिमान होता है ठीक है चलिए साथ ही एक चीज और बताना चाहूंगा आप लोगों को अनेकेडमी के बारे में अनेकेडमी के दुआरा दोस्तों तीन नए कोर्सेस को सुरू किया जा रहा है जो कि आपके होने वाले हैं आप अच्छी Air Force XY, रन भूमी NDA और वीर NDA तो भई अगर आप लोग Air Force XY Group exam या फिर NDA exam की तयारी कर रहे हो तो आप लोग इन कोर्सेस के लिए इन्रोल कर सकते हो काफी शांदार कोर्सेस होने वाले हैं डिफेंस के टॉप एजुकेटर्स के दुआरा आपको याँ पे पढ़ाया जाएगा जिससे की आप लोग NDA exam और Air Force XY Group exam का रिटन आसानी से क्लियर कर लोगे तो अगर आप लोग इन कोर्सेस के लिए इन्रोल करना चाहते हो तो आपको अनेकेडमी का लर्नर एप इंस्टोल करना होगा और उसके बाद में सिंपली उसमें रेजिस्टर कर लेना है उसके बाद में दोस्तों आप लोगों को कोर्स में सिलेक्ट करना है NDA, Air Force XY और Navy को उसके बाद में आपको सब्सक्रिप्शन प्लान चूज करने के लिए बोला जाएगा तो आपको वहाँ से एक सब्सक्रिप्शन प्लान को चूज कर लेना है जिसके बाद में आपसे एक रेफरल कोड पूछा जाएगा तो दोस्तों रेफरल कोड में आप लोगों गो डिफेंस पॉइंट जरूर से फिल कर देना है जिससे कि आप लोगों गो अच्छा खासा डिसकाउंट देखने को मिल जाएगा तो इस तरीके से आप लोग इन कोर्सेस के लिए इन्रोल कर सकते हो सारी लिंक्स आपको हमारे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले कुशिन के साथ में तो नेक्स्ट कुशिन आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि एक मजदूर जमीन से 12 किलोग्राम सामान को उठाता है यानि कि कोई एक लेबर है जो कि 12 किलो लगेज को लिफ्ट करता है ठीक है जमीन से उसके बाद में बोला गया है कि उसे वो डेड़ मीटर उपर उठा करके अपने सिर पर रखता है ठीक है तो अब आपसे ये पूछा गया है कि सामान पर उसके दुआरा किये गए कार्य की गणना करो तो वर्क पूछा गया है ठीक है और जी की वेल्यू आपको दे दी गई है 10 मीटर सेकंड स्क्वेर ठीक है तो अब देखिए हमें याँ पर क्या क्या दिया हुआ है तो वर्क पूछा गया है 10 मीटर पर 30 सेकंड स्क्वेर ठीक है और एच की वेल्यू यहां कितनी हो गई तो हमें बोला गया डेड़ मीटर वो जो है उठाता है सामान को और फिर सर पर रखता है तो भाई आप लोग जानते हैं ठीक है पड़र रखा होगा डबलू बराबर क्या होता है एम जी और एच ठीक है अब हम क्या करेंगे इन तीनों की वेल्यू पूट कर देंगे जिससे की हमें कारिये मिल जाएगा ठीक है तो चलिए वेल्यू पूट करते हैं तो भाई हम जा करेंगे या फिर मल्टिप्लाइ करेंगे तो भाई हमें आंसर मिलेगा एक सो असी ठीक है और क्योंकि कारिया पूछा गया था यानि कि डबलू तो यह हो जाएगा आपका जूल तो इसको हम जो है जे से रिप्रिजेंट करते हैं तो दोस्तों इस कुश्चिन के लिए आपक आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि जमीन के उपर एक बिंदू पर किसी वस्तु की जो गुर्तविय इस्तिति उर्जा जो होती है उसको किसके रूप में परिबाशित किया जाता है यह आपसे पूछा गया है दोस्तों ओप्शन को पढ़कर के जो है आप लोग जवाब दे पर बेशकते हो तो देखिये ओप्शन क्या क्या दिये गए हैं तो इसे गुर्थवा कर्षण के विप्रीत जमीन से उस बिंदू पर उठाने के रूप में परिबाशित किया जाता है ठीक है ओपसन नमबर B इस पर गुर्थवा कर्षण बल लागू करने के रूप में ओप की जो गुर्तविय इस्थिति उर्जा जो होती है उसको हम गुर्तवा कर्षण के विपरीत जमीन से उस बिंदु पर उपर उठाने की रूप में परिवासित करते हैं तो correct answer हमारा क्या हो जाएगा option number A ठीक है आप लोग जो इसको याद भी कर लीजिएगा काफी important हो जाता है NDA exam में ये आ चुका है ठीक है चलिए बढ़ते हैं बाई next question की तरफ तो अगला question जो की आपको याँ पर दिया हुआ है कि निम्न में से किस मामले में कोई भी कारिये नहीं होता है यानि कि आपको नीचे चार options दिये गए हैं इन में से आपको बताना है कि कौन सा option ऐसा है जि ठीक है drawing water from a well option number B एक गदा यानि कि जो donkey होता है वो अपनी पीट के उपर सामान लेकर के या फिर वजन लेकर के चल रहा है ठीक है option number C सुमन एक पुल में तेर रही है यानि कि सुमन एक लड़की है जो की swimming कर रही है ठीक है या फिर option number D एक engine जो की train को खींच रहा है तो इन म से जो है किस मामले में कोई भी कारिये नहीं हो रहा है ये आपको बताना है most important question भी हो जाता है ज्यान से समझिएगा एक एक बात को अब देखिए दोस्तों यहाँ पर correct answer आपका हो जाएगा option number B एक गदा जो की अपनी पीट पर वजन लेकर के चल रहा है इस मामले में कोई भ क्यूं ठीक है तो समझिए बात को यहाँ पर कोई भी कारिये इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि वस्तु का जो विस्तापन होता है वो लगने वाले बलके दिसा के लमवत है ठीक है तो इस कारणे से जो है यहाँ पर कारिये नहीं हो रहा है चलिए मैं आपको समझा भी देता ह तो देखिए भई हम लोग जानते हैं कि w बराबर क्या होता है f dot s ठीक है हम लोग बोलते हैं ना बल गुणा विस्तापन ठीक है तो देखिए भई डबलू बराबर होता है f dot s यह s है यहाँ पर ठीक है और cos theta अगर आप लोगोंने हमारा पहले वाला इसका वीडियो देखा है चैप्टर का तो आपको पता होगा यह मैंने formula जो है आपको last वीडियो में भी बताया था तो f dot s cos theta मैंने यहाँ पर लिखा ठीक है अब मैंने बोला कि वस्तुक का विस्तापन लगने वाले बल की दिसा के लमवत है ठीक है तो cos कितना हो जाएगा यहाँ पर 90 ठीक है तो यह यहाँ पर देखिए यह हो जाएगा f dot s cos 90 यह हो गया तो अब देखिए भई यहाँ पर 0 हो गई value तो w बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा 0 तो यहाँ पर हमारा जो option number b है वो सही है कि एक गदा जो की अपने पीट के उपर वजन लेकर के चल रहा है इस मामले में कोई भी क जो की आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि बल के दुआरा किया गया कार्य धनात्मक होता है जब यानि कि ऐसी कोन सी condition है जिसमें कि force के दुआरा जो किया गया कार्य है वो positive हो तो आपको options दिये गए हैं कि विस्तापन बल की दिसा में होता हो Option number B, विस्थापन बल के लमवत होता हो या फिर Option number C, आरोपित बल जो है वो कोई विस्थापन नहीं होता हो ठीक है, या फिर Option number D, विस्थापन बल की विफरीत दिशा में यानि की opposite direction में हो ठीक है, तो भई इसके लिए correct answer क्या हो जाएगा तो भई आपका correct answer हो जाएगा, बल के दुआरा किया गया कार्य धनात्मक तब होगा जब विस्थापन बल की दिशा में हो, ठीक है, यानि की Option number A Displacement is in the direction of force, तो correct answer हो जाएगा आपका Option number A चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ, तो भई question number 6 जो की आपको याँ पर दिया हुआ है, कि निम्ण में से क्या, कार्य का एक गुण नहीं है यानि की इन में से कौन सा एक जो है कार्य की एक property नहीं है तो क्या-क्या options दिये गए हैं, देखिए, कि कार्य की दिसा होती है, यानि की work की direction होती है Option number B, कार्य किये जाने के लिए वस्तु पर बल लगाया जाना आवश्यक है Option number C, कार्य का केवल परिमान होता है या फिर option number D, कार्य के होने के लिए वस्तु का विस्तापन होना आवशक है तो भाई देखिए, आपको देखते ही पता चल रहा है, option number A हमारा correct answer हो जाएगा क्योंकि हम लोग जानते हैं कि कार्य जो है, वो भाई एक अदिस रासी होती है, ठीक है? चलिए बढ़ते हैं, next question की तरफ, तो भाई, question number 7, जो की आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि 80 kg की वस्तु को 40 m की उंचाई तक लगबग 50 second में उपर उठाने है तो, ओसत सक्ती कितनी होगी? ओसत सक्ती की बात हुई है, यानि की average power पूछी गई है, और G की value जो है आपको यहाँ पर दी गई है, 10 m पर 3 second square, ठीक है? तो जैसा की हम लोगोंने question number 2 को किया था, यह same वैसा ही है, लेकिन इसमें सक्ती पूछी गई है, यानि की ओसत सक्ती तो देखिए, एक formula होता है, आप लोगोंने पहले भी पढ़ रखा होगा, कि सक्ती बराबर क्या होता है, कार्य बटा समय, ठीक है, सक्ती बराबर क्या होता है, W upon T, मैं लिख सकता हूँ, बिलकुल, अब देखिए, W की value हम लोग क्या रखेंगे, W बराबर हमने जैसा की question number 2 में पढ़ा था, M, G, H, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास में तिनों की value है, तो अब देखिए, यह क्या हो जाएगा, P बराबर M, G, H, upon T, यानि कि हमारा final formula यह हो जाएगा, ओसत सक्ती के लिए, ठीक है, तो चलिए हम value put करते हैं, और answer को निकालते हैं, तो अब देखिए, यह question में हमें क्या-क्या दिया हुआ है, तो भाई, हमें यहाँ पर बोला गया है, कि M की value है, आपके 80 kg, ठीक है, 80 kg जो है, हमारी value है, M की, उसके बाद में, G की value कितनी दी गई है, तो G की value भाई, आपको यहाँ पर दे दी गई है, देखिए, 40 meter, sorry, height दे दी गई है, यहाँ यह चीज़ आपको समझ में आ गई, आप देखिए, T, यानि कि time जो है, वो आपको कितना दिया हुआ है, तो भाई, 50 second आपको time बोला गया है, यहाँ पर, ठीक है, तो हमने formula में value पूट करनी है, और answer निकाल लेना है, तो मैंने आपको बोला, कि power बराबर क्या हो जाएगा, M, G, H upon T, तो M की value है, भाई, 80, ठीक है, G की value है, 10, और H की value कितनी हो गई, H की value आपकी हो गई, 40, और T की value हमें दी गई है, 50, तो यहाँ दीखिए, 10 एकम 10, और 10 पंजे, 50, ठीक है, कट गया, अब दीखिए, 5 एकम 5, और 8 पंजे, 40, यह भी cancel हो गया, अब 8 को 8 से जब मैं गुणा करूंगा, तो भाई, यह मेरे को मिल जाएगा, 64, और यह 80 है, तो यह हो जाएगा, 640, तो कितना हो गया, 640, और यह भाई, सकती पूछी गई है, तो यह हो जाएगा, Joule पर second, ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, तो भाई, इस question के लिए, हमारा correct answer हो ज जो कि वही आपको यहां पर दिया हुआ है, कि किसी वस्तु दुआरा उसकी इस्थती या फिर विन्यास दुआरा प्राप्त उर्जा को क्या कहा जाता है, तो देखिए, किसी भी वस्तु दुआरा उसकी इस्थती या विन्यास दुआरा प्राप्त जो उर्जा होती है, उस important questions हैं कहीं ना कहीं exams में आपके आ चुके हैं तो top level के questions हो जाते हैं तो आपका score कितना रहता है नीचे comment box में comment करके बताना बिल्कुल भी मत बूलिएगा और दोस्तों इन questions के और जो भी मैं आपको numericals करवा रहा हूँ especially उनके भई आप लोग notes जरूर से तयार कर लीजेगा क्यो किसी type के question आपके last बार exam में shift में पूछे गए थे ठीक है तो इसलिए मैं आपको यहां पे करवा रहा हूँ मैं question इसलिए नहीं बोलता हूँ कि important है क्योंकि वो मुझे लगते हैं वो आपके exam के हिसाब से important है इसलिए मैं उनको important बोलता हूँ ठीक है I hope आप लोग मेरी बात क को समझ रहे होगे तो चलिए भाई अब हम बढ़ते हैं next question की तरफ तो अगला question जो की question number 9 आपको यहां पर दिया हुआ है कि यांत्रिक उर्जा माइनस गतिज उर्जा बराबर क्या होता है ठीक है तो इससे पहले आप लोग एक चीज समझिए कि यांत्रिक उर्जा होती क्य है ठीक है तो भई यांत्रिक उर्जा सबसे पहले हम यांत्रिक उर्जा की बात करेंगे तो देखिए यांत्रिक उर्जा जो होती है वो भई आपके गतिज उर्जा यानि कि काइनेटिक एनरजी प्लस पोटेंशियल एनरजी यानि कि इस्थिज उर्जा का योग होती है ठी क्या हो जाएगा ठीक है क्योंकि यह इधर चला जाएगा तो यह आपका क्या बन जाएगा potential energy क्योंकि यह इधर जानी है क्योंकि हमें यहां पर question में भोला गया है कि यांत्रिक उर्जा माइनस गतिज उर्जा तो यह क्या हो जाएगा potential energy यानि की इस्तितिज उर्जा, तो correct answer क्या हो जाएगा, option number B, potential energy, यानि की इस्तितिज उर्जा, ठीक है, चलिए, देखते हैं next question, तो भई अगला question जो की आपको यहाँ पर दिया हुआ है, कि पृत्वी की और मुक्त रूप से गिरने वाले पिंड की कुल उर्जा में क्या परिवर्टन होगा, तो भई उसकी उर्जा में कोई भी परिवर्टन नहीं होगा, तो कहाँ पर दिया हुआ है, तो देखिए, option number 1 में ही आपको दिया हुआ है, कि there will be no change in this, यानि कि इसमें कोई भी परिवर्टन नहीं होगा, तो आपका correct answer हो जाएगा, option number A, ठीक है, परिए, तो by cycle की गतिज उर्जा क्या होगी, ठीक है, यानि कि आपको यहाँ पर गतिज उर्जा बताना है, और क्या क्या दिया हुआ है, तो भई mass आपको दे दिया गया है, और wave आपको दे दिया गया है, कि 20 मेटर परती second है, तो आपको पता है कि kinetic energy बराबर क्या होता है, तो kinetic energy यानि कि गतिज उर्जा बराबर होता है, एक बटा दो, mv square, यह question जो है, मैंने आपको पहले वीडियो में भी इसी type का question एक करवाया था, तो अगर आप लोगों को याद हो, तो हमें जो है, यहाँ पर सिर्फ value पूट करनी है, और answer मिल जाएगा, तो देखिए फिर से तो भाई हम लोग जानते हैं कि kinetic energy बराबर होता है, एक बटा दो, mv square, ठीक है, अब देखिए, एक बटा दो सेम रजाएगा, m की value हमें यहाँ पर दी गई है 10, और v की value आपको 20 दी गई है, तो भाई square हो जाएगा, ठीक है, अब यह हो जाएगा, एक बटा दो, गुने 10, और इसका 20 का square हो जाएगा, 400, ठीक है, इतना clear है, अब देखिए दोस्तों, जब मैं इनको आपस में multiply करूँगा, तो यह हो जाएगा, आपका 4000 बटे 2, ठीक है, और यह आपस में जब cancel होगा, तो यह आपके आजाएगा, 2000 J, ठीक है, कितना हो जाएगा, 2000 J, तो correct answer हमारा क्य हो जाएगा, तो option number D, इन में से कोई नहीं, क्योंकि देखिए हमें कितना मिला है, 2000 J, जो कि आपको option में दिया ही नहीं है, तो correct answer will be option number D, none of these, यानि कि इन में से कोई नहीं, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, दोस्तों बहुत ही easy question है, कभी कभी जो है, सिर्फ एक formula पे best question भी आ सकता है, तो आप लोग इनको ignore बिल्कुल भी मत कीजिएगा, बस इनको note करते चलिए, चीजों को समझते वे चलिए, सारी चीजें आपको समझ में आएगी, 100% guarantee लेता हूँ, ठीक है, चलिए, बढ़ते हैं अगले प्रसनी की तरफ, तो भाई question number 12, यहाँ पर की इस्तिज उर्जा ग्याद करो, ठीक है, बहुत ही easy है, देखिए क्या होता है, तो भाई, potential energy बराबर क्या, mg और h, यह आपको पता है, कारिय वाले में भी आपने पढ़ा होगा, अगर आपने थोरी इसकी पढ़ी है, तो भाई, आपको समझ में आया होगा, कि कारिय energy बराबर हो गया, mg, h, तो हमें यहाँ पर क्या करना है, तो भाई, क्या-क्या दिया हुआ है, देखिए, हमें यहाँ पर सीधा सा h की value पूट करनी है, ठीक है, तो h की value क्या दी गई है, h की value दी गई है, 4h, और m द्रिव्यमानी बोला गया है, तो यह m तो भाई, same रह पोटेंशियल एनरजी, यानि की, इस्थितिज उर्जा बराबर, m गुणे, g गुणे, 4h, यह हो गया, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या किया, m की value तो हमें m ही दी गई है, तो m तो replace होगा नहीं, ठीक है, h की value क्या है, तो h की value हमें 4h दी गई है, तो हमने यहाँ पर 4h लिक लिया, और यह हो गया, आपका 4mgh, यानि की option number a, तो इस्थितिज उर्जा क्या हो जाएगी, 4mgh, I hope आप लोगों वो समझ में आ गया होगा, चलिए बढ़ते हैं, अगले प्रस्शन की तरफ, तो अब देखिए भाई, question number 13, और यहाँ पर question में क्या बोला जा रहा है, कि एक short fire किया जाता है, गन से, और बंदूग जो है, वो पीछे की ओर आती है, ठीक है, यानि कि बंदूग को जो है, पीछे की ओर धक्का लगता है, तो बंदूग की गतिज उर्जा क्या होगी, बहुत ही easy question है, आप लोगों ने अगर थोरी का section पढ़ाए, तो याद होगा, देखिए भई, correct answer हो जाएगा, option number D, गोली से कम, ठीक है, बंदूग की गतिजूर्जा क्या होगी, option number D, गोली से कम, क्यों होगी, तो देखिए, जब गोली चलाई जाती है, तो बंदूग पीछे की ओर धक्का मारती है, ठीक है, बंदूग क्या करती है, जब गोली चलाते ह तो पीछे की ओर धक्का मारती है, तो बंदूग की जो गति जूर्जा होगी, वो गोली से कम होगी, ठीक है, लोजिक वाला चीज है भई, समझ में आना चीए, चलिए, बढ़ते हैं अगले प्रसंद की तरफ, तो question number 14, और यहाँ पर आपको देखिए क्या बोला गया है, त क्यों की भई, इसमें गति जूर्जा होती है, यानि की kinetic energy नहीं थोती है, तो correct answer हो जाएगा, option number C, ठीक है, गति जूर्जा या फिर kinetic energy, ठीक है, चलिए, दोस्तों देखते हैं, आज की हमारे इस वीडियो का last question, क्योंकि यहाँ से जो है, मैं इस वीडियो से तीन पार्ट क्योंकि यह काफी important chapter होता है, और यहाँ से numericals के question भी ज़्यादा पूछे जाते हैं, और theory में भी काफी important question बनते हैं, ठीक है, तो question ज़्यादा नहीं करवा रहा हूँ, लेकिन आप लोगों को सारी चीज़ समझनी है, note करते वे चलना है, सारे numericals को फिर से एक बार try करना है, जिससे की आप लोगों को formula याद हो, चीज़ें याद हो, ठीक है, चलिए, देखिए question number 15, और यहाँ पर आपको भई question दिया गया है, कि cycle चलाते समय उर्जा का किस प्रकार रूपांतरन होता है, ठीक है, तो देखिए options दिए गए है, इस्थितिज उर्जा जो की बदल जाती है, पेसिये उर्जा में, ठीक है, ओप्शन number B, रासाइनिक उर्जा जो की पेसिये उर्जा में बदलती है, और फिर गतिज उर्जा में रूपांतरित होती है, ठीक है, यानि की जो chemical energy है, वो convert होती है, muscle energy में, और उसके बाद में convert होती है, kinetic energy में, option number C, रासाइनिक उर्जा यांत्रिक उर्जा में बदल जाती है या फिर option number D none of these यानि कि उप्रोक्त में से कोई नहीं तो देखे वह एक cycle चलाते समय उर्जा का जो है वो क्या होता है कि रासाइनिक उर्जा जो होती है वो सबसे पहले बदलती है PCA उर्जा में और बाद में ये जो PCA उर्जा है वो बदल जाती है गतिज उर्जा यानि कि kinetic energy में तो दोस्तों इस question के लिए आपका correct answer हो जाएगा option number B ठीक है तो I hope आप लोगों को जो है सारे question समझ में आए होंगे तो अब देखिए अगला question जो कि quiz for you में आज आप लोगों के लिए है और इसका right answer क्या होगा आपको नीचे comment box में comment करके बताना है तो आपके लिए question है कि निमली कितमे से किसमे गतिज उर्जा नहीं होती है यानि कि which one of the following does not have kinetic energy तो भाई किसमे जो है गतिज उर्जा नहीं होती ये आपको बताना है correct answer क्या होगा तो option जो है नीचे आपको comment box में comment करके बताना है options दिए गए है एक लुड़कता हुआ पतर यानि कि a rolling stone option number B गिरता हुआ नारियल यानि कि falling coconut option number C उठा हुआ हतोड़ा यानि कि rized hammer या फिर option number D गतिमान कार यानि कि moving car तो correct answer क्या होगा नीचे comment box में comment करके जरूर से बताईएगा ठीक है तो I hope आप लोगों वो सारे question समझ में आ गए होंगे और आपको वीडियो भी जो है काफी ज़्यादा पसंद आया होगा तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ा बहुत भी पसंद आया हो तो इसको like कीजिएगा चैनल पर नए हो तो subscribe कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा मिलते हैं एक नए टोपिक के साथ में अगले वीडियो में तब तक के लिए जएहिन दोस्तों